Hello dear students, welcome back Prashar Chemistry Classes. आज का वीडियो लेक्चर इजी ट्रिकी वीडियो है। इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे कि किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में isomerism हम कैसे फाइंड कर सकते हैं, वो भी फ्यू सेकंड्स में। isomerism से एक क्वेश्चन तो जरूर पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। सो स्टूडेंट्स, ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और जो इस चैनल पर न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आपको न्यू कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन की वीडियोस की अपडेट्स टाइमली मिल सके। वीडियो लंबी हो सकती है बट ये आपके लिए बहुत ही यूजफुल साबित होगी। आपको एक ही वीडियो में ऑल isomers देखने को मिलेंगे। सबसे पहले तो स्टूडेंट्स आपको ये पता होना चाहिए कि isomerism होता क्या है, तभी आप isomerism फाइंड कर सकते हैं। Two or more organic compounds having the same molecular formula but different properties due to different arrangement of atoms. This phenomena called isomerism. यानी कि किसी भी कंपाउंड में जब मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो बट इसकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो तो इसे isomers कहते हैं और इस फिनोमिना को क्या कहेंगे? isomerism. ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? क्वेश्चन ये आता है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम है but why properties are different. Properties different के टू रीजंस हैं। एक तो ये कि स्ट्रक्चर डिफरेंट हो और दूसरा ये कि इसका ओरिएंटेशन डिफरेंट हो। ओरिएंटेशन की बात हम आगे करेंगे, इससे पहले ये जानते हैं कि how many types of isomerism. इसके लिए आप इस चार्ट को ध्यान से देखिए, इसमें टाइप्स बताए गए हैं। मेनली टू टाइप्स के isomerism होते हैं। First structural isomerism and second is stereoisomerism. अब इसमें भी structural isomerism में भी फोर टाइप्स के isomerism होते हैं। First ionization isomerism, second coordination isomerism, third linkage isomerism and fourth is hydrate isomerism. और स्टीरियो isomerism को फर्दर टू isomerism में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है geometrical isomerism and second is optical isomerism. Okay, अब वन बाय वन हम स्टार्ट करते हैं इसको, एक एक करके हम इसको डिस्कस करते जाएंगे, सो प्लीज ध्यान से देखिएगा। हमारा फर्स्ट है आयोनाइजेशन isomerism.
स्ट्रक्चर चेंज होगी तो वो कहलाएगा structural isomerism.
The compound which gives different ions in the solution.
अगर ओरिएंटेशन चेंज होगी तो क्या कहलाएगा?
यानी कि इसमें क्या हुआ, आयोनाइजेशन जैसे नाम से ही हमें पता चल रहा है कि इसमें आयंस होंगे।
स्टीरियो isomerism.
अगर कोई कंपाउंड डिफरेंट आयंस प्रोड्यूस करता है तो क्या कहलाएगा? आयोनाइजेशन isomerism, यानी कि number of ions and types of ions are different. हम आयोनाइजेशन isomerism को हम नंबर ऑफ आयन से पहचान सकते हैं। वाटर में डालने पर अलग-अलग आयंस मिले तो उसे कहते हैं आयोनाइजेशन isomers. एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि आप एग्जाम्पल देख रहे हैं।
C O N H three का होल फाइव बी आर और ब्रैकेट के बाहर है एस ओ फोर, यानी कि सल्फेट आयन बाहर है। और एक और इसका, इसी का ही इसको हमने चेंज करके लिखा है। देखिए इसमें दूसरा ब्रैकेट के बाहर क्या है, ब्रोमाइड आयन, ठीक है, यानी कि सल्फेट आयन प्रोड्यूस हो रहे हैं और एक सेकेंड में क्या हो रहा है, ब्रोमाइड आयन प्रोड्यूस हो रहे हैं। सल्फेट क्या बनाएगा, वॉयलेट कलर के आयंस, और ब्रोमाइड बनाएगा रेड कलर के आयंस, यानी कि इसमें आयंस बाहर आ रहे हैं ना ब्रैकेट के बाहर, तो इससे आप तुरंत फाइंड कर सकते हैं कि ये आयनाइजेशन isomerism इसमें होगा। जब आयंस प्रोड्यूस होंगे तभी आयनाइजेशन isomers होगा। क्लियर है स्टूडेंट्स? इस ट्रिक से आप फाइंड कर सकते हैं कि आयनाइजेशन isomers है या नहीं है। कोई भी आयंस बाहर हो सकते हैं ब्रैकेट से, सल्फेट, ब्रोमाइड, आयोडाइड, कोई सा भी आयंस, ठीक है, इस ट्रिक से आप फाइंड कर सकते हैं। अब नेक्स्ट isomers की बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा हाइड्रेट isomers. हाइड्रेट में क्या होता है, isomers in which there is exchange of solvent ligand between coordination and ionization spheres are called hydrate isomers. देखिए हाइड्रेट से ही पता चल रहा है, हाइड्रेट मीन्स सॉल्वेंट, सॉल्वेंट यानी वाटर, ठीक है। आप इस ट्रिक से भी इसको याद रख सकते हैं। हाइड्रेट यानी कि हाइड्रा, हाइड्रा आपने बायो में भी पढ़ा होगा, ठीक है। और वाटर यानी कि इस ट्रिक से आपको तुरंत याद आ जाएगा हाइड्रेट isomers यानी कि इसका कनेक्शन किससे, वाटर से। इसको सॉल्वेंट isomers भी कहते हैं, सॉल्वेंट यानी वाटर, जैसे कि नाम से ही शो हो रहा है, हाइड्रेट या solvent isomers means water isomers. Isomers in which there is exchange of solvent या फिर water ligand between coordination and ionization spheres are called hydrate isomers, यानी कि the exchange of free solvent molecules such as water, ammonia, alcohol etcetera. यानी कि इसमें इसके एग्जाम्पल में आपको वाटर मॉलिक्यूल देखने को मिलेगा, वाटर मॉलिक्यूल होगा ही होगा, ठीक है। जैसे कि आप एग्जाम्पल में देख रहे हैं क्रोमियम एस टू का होल सिक्स सी एल थ्री, यानी कि इस एग्जाम्पल में क्या आ रहा है, देखो वाटर मॉलिक्यूल आ रहा है ना ब्रैकेट के अंदर, भले चाहे ब्रैकेट के अंदर हो या ब्रैकेट के बाहर हो, वाटर मॉलिक्यूल दिख रहा है, इसका मतलब हाइड्रेट isomers प्रेजेंट है, ठीक है। वाटर एक्ट एज लाइगेंड, ये water act as water crystallization, okay. यानी कि आप इस ट्रिक से फाइंड कर सकते हैं कि अगर हमारे एग्जाम्पल में वाटर मॉलिक्यूल है, चाहे वो ब्रैकेट के अंदर है चाहे ब्रैकेट के बाहर है, तो क्या शो हो रहा है, इसका मतलब हाइड्रेट isomerism उसमें शो हो रहा है। नेक्स्ट isomers है हमारा linkage isomers. Differ in linkage of ligand atom to the central metal atom, यानी कि इसमें आप एग्जाम्पल में देख रहे हैं, इसमें S C N, N C S, N O two इस तरह के लाइगेंड प्रेजेंट होंगे।
इससे आप तुरंत पता लगा लेंगे कि लिंकेज isomerism है या नहीं। ठीक है, देखिए अब इसमें वाटर तो नहीं है ना, वाटर मॉलिक्यूल नहीं दिखाई दे रहा ना इसमें, है ही नहीं, तो इसका मतलब ये हाइड्रेट isomers तो नहीं है। अब इसमें क्या प्रेजेंट है, NO2 है ना इसमें, और नेक्स्ट एग्जांपल में क्या है, CN है, यानी कि इस तरह से जो दिखाई देंगे लाइगेंड्स तो वो कहलाएँगे लिंकेज isomerism. ठीक है, जैसे मैंने इसमें लिखा हुआ भी है, आप बस ये चीज याद रखिए कि CN, SCN, OCN, NO2, CO, NC या फिर NCS ये प्रेजेंट होंगे तो लिंकेज isomerism प्रेजेंट होगा। अगर आपको क्वेश्चन में एम्बिएंट लाइगेंड दिख जाए तो श्योर लिंकेज isomerism होगा। अब आप पता कैसे करेंगे कि एम्बिएंट लाइगेंड है या नहीं? जैसा कि अभी जस्ट मैंने बताया स्टूडेंट्स आपको कि जहां पे CN, SCN, OCN, NO2, CO, NC या NCS दिखे तो तुरंत समझ जाइएगा कि लिंकेज isomerism प्रेजेंट है। ओके, नेक्स्ट है कोऑर्डिनेशन isomerism, यानी कि स्ट्रक्चर isomerism का फोर्थ isomerism कोऑर्डिनेशन isomerism. इसमें क्या होता है, when interchange between cationic and anionic species of different metal ions and the ligand present in a complex, यानी कि इसमें जो कैटायनिक और एनायनिक स्पीशीज है वो आपस में इंटरचेंज होगी। ठीक है, जैसे कि एग्जांपल से समझते हैं कि एग्जांपल में क्या आ रहा है। देखिए सबसे आसान बात इसमें यह है कि कोऑर्डिनेशन isomerism अगर आपको दिया जाता है एग्जाम में एग्जाम्पल के साथ, एग्जाम्पल शो कर दिया, जैसे एग्जाम्पल आ गया और आपसे पूछा है कि बताइए कोऑर्डिनेशन है या नहीं है, या फिर कौन सा isomerism है, तो कोऑर्डिनेशन को हम कैसे फाइंड करेंगे? इसमें बड़े-बड़े ब्रैकेट होंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, जो मैं बोल रही हूँ कि इसमें क्या होंगे, बड़े-बड़े ब्रैकेट होंगे। देखिए दो ब्रैकेट लग रहे हैं एग्जाम्पल में दिखाई दे रहा होगा आपको, COEN का होल थ्राइस एक ब्रैकेट है और CrCN के होल सिक्स एक ब्रैकेट है। इस तरह के ब्रैकेट आपको शो होंगे, जिससे कि आप तुरंत आप पहचान लेंगे कि कोऑर्डिनेशन isomerism है या नहीं है। ठीक है, अब इसमें देखिए, इसके नीचे वाले एग्जाम्पल में देखिए, इसमें क्या हो रहा है, Cr और CO आपस में एक्सचेंज हो गए ना, यानी कि interchange between cationic and anionic species show हो रही है, तो डेफिनेटली क्या होगा, ये कोऑर्डिनेशन isomerism. ठीक है, अब इस ट्रिक से आप पहचान सकते हैं स्टूडेंट्स। ये तो थे सारे के सारे structural isomerism. ठीक है, अब बात करते हैं सेकंड टाइप के isomerism की, यानी कि स्टीरियो isomerism. मैंने आपको स्टार्टिंग में टू टाइप्स के isomerism बताए थे कि एक स्ट्रक्चरल और एक सेकंड। सेकंड कौन सा था? स्टीरियो isomerism. अभी अभी हमने डिस्कस करा है फोर टाइप्स का isomerism, structural isomerism. स्ट्रक्चरल में ही तो है फोर टाइप्स का isomerism, और सेकंड क्या था? स्टीरियो isomerism. इसमें टू टाइप्स के बताए थे, geometrical isomerism and optical isomerism. ठीक है, अब, अब हम डिस्कस करेंगे स्टीरियो isomerism की। तो चलते हैं स्टीरियो isomerism की साइड। अगर isomerism में ओरिएंटेशन चेंज है तो क्या कहलाएगा? स्टीरियो isomerism. इसको स्पेस isomerism भी कहते हैं। ये टू टाइप्स के होते हैं, ज्योमेट्रिकल एंड ऑप्टिकल।
अगर स्पेस में पोजीशन चेंज होगी तो कहेंगे स्टीरियो isomerism. स्टूडेंट्स, आपको ये चीज याद रखनी है इसमें कि geometrical means cis and trans, ठीक है, और optical means dextro and levio. इसको आगे डिस्कस करेंगे अभी हम। हम फर्स्ट डिस्कस करते हैं पहले तो ज्योमेट्रिकल isomerism. इसको हम क्या कहते हैं, कॉन्फ़िगरेशन isomerism भी कहते हैं। This type of isomerism found in heteroleptic complexes due to different arrangement of ligand, यानी कि कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड इसमें प्रेजेंट होगा और सीस एंड ट्रांसफॉर्म भी प्रेजेंट होगी, जिससे हम फाइंड कर सकते हैं कि ज्योमेट्रिकल isomerism है या नहीं। चलिए इसको एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं। जैसा कि इसमें एग्जाम्पल आप शो हो रहा है सीस एंड ट्रांस isomers का एग्जाम्पल। जैसे कि आप देख रहे हैं कार्बन कार्बन के बीच क्या है, डबल बॉन्ड है, और जो ग्रुप अटैच है फोर ग्रुप्स अटैच है, ठीक है। जैसे कि सिस में क्या हो रहा है, ऊपर वाले ग्रुप सेम है, नीचे वाले ग्रुप सेम है, ठीक है, बट ट्रांस में क्या हो रहा है, अलग अलग ग्रुप अटैच है जी, ठीक है। जैसे कि डाउन में क्या होगा, सेम, अगर डाउन में अगर सेम है तो कहलाएगा सिस isomers. डाउन में क्या है, सेम है, सेम से क्या होगा, यानी कि सिस isomers. और अगर डाउन में डिफरेंट है, डिफरेंट ग्रुप अटैच है तो क्या कहलाएगा, ट्रांस isomers, ठीक है। इस तरह से आप पता लगा सकते हैं कि हमारा ज्योमेट्रिकल isomerism है या नहीं। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा ऑप्टिकल isomerism. ऑप्टिकल isomerism क्या होता है? Compounds having the same physical and chemical properties but different only in rotation of plane of polarized light are known as optical isomers and this phenomena is called optical isomerism. यानी कि इसमें बात हो रही है प्लेन ऑफ पोलराइज्ड लाइट की, ठीक है। यानी कि इसमें क्या बनेगा, मिरर इमेज बनेगी। जैसे कि आप एग्जांपल में देख रहे हैं स्टूडेंट्स, क्या हो रहा है, मिरर इमेज शो हो रही है। क्या कहलाएगा फिर ये, ऑप्टिकल isomerism. इसमें डायरेक्शन डिफरेंट होगी, किसी भी कंपाउंड की rotation of plane of polarized light होगा इसमें, यानी कि क्या means mirror image of molecules to determine whether optical isomers present और नॉट। हम एक और एग्जांपल से समझते हैं कि इसमें क्या होगा कि एग्जाम्पल में कार्बन जो है वो फोर ग्रुप्स के साथ अटैच होगा, यानी कि फोर ग्रुप्स अटैच होंगे इसमें, यानी ऑप्टिकल isomers में कार्बन के साथ फोर अलग-अलग ग्रुप्स अटैच होंगे, ठीक है। पहली चीज आप इसमें ये नोटिस कर लीजिए कि फोर ग्रुप्स अटैच होंगे। जैसे कि हमारा लैक्टिक एसिड का एग्जांपल देखिए आप, इसमें क्या शो हो रहा है कि फोर अलग-अलग ग्रुप्स कार्बन के साथ अटैच हैं, ठीक है। अब इसमें देखिए एग्जांपल में एक जगह पे डी लैक्टिक एसिड लिखा है और सेकंड में लिखा है एल लैक्टिक एसिड। डी और एल क्या है इसमें, dextro rotatory and levio rotatory. Okay, optical isomers में हमेशा डेक्स्ट्रो या लीवियो में से होगा ही होगा।
Lactic acid occurs as two optical isomers. Two optical isomers कौन कौन से हो गए? डेक्स्ट्रो एंड लीवियो फॉर्म, इसको कह रहे हैं हम टू ऑप्टिकल isomers. ओके, और एक और इंटरेस्टिंग एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि आप पेन किलर्स वगैरह तो यूज करते ही होंगे, तो ब्रोफिन नाम की टैबलेट आपने देखी भी होगी। ये इसका बेस्ट एग्जाम्पल है ऑप्टिकल isomers का। अगर एग्जाम में आपको ब्रूफिन का कहीं भी स्ट्रक्चर देख, देखने को आता है तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि ऑप्टिकल isomers इसमें प्रेजेंट है। और एक और एग्जाम्पल स्टूडेंट्स, ग्लूकोज भी इसका क्या है, ऑप्टिकल isomers का एग्जाम्पल है। देखिए ब्रूफिन का स्ट्रक्चर इस तरह से इसमें शो हो रहा है। अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है एग्जाम में तो आप तुरंत समझ जाएंगे कि इसमें कौन सा isomers प्रेजेंट है, ऑप्टिकल isomers प्रेजेंट है। सो स्टूडेंट्स, एग्जाम की प्रिपरेशन हर तरह से होनी चाहिए। एग्जाम में कहीं भी घुमा फिरा के क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ लेता है, तो आपको हर चीज पता होनी चाहिए कि हमें इसको कैसे इसका आंसर देना है। और एक और बात स्टूडेंट्स, अब हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक बार हम टोटल isomers को रिवाइज कर लेते हैं, टेबल के थ्रू हम समझ लेते हैं एक बार, ठीक है, तो सारे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। जैसे कि आप इस टेबल में देख रहे हैं कि isomerism है, isomerism कितने टाइप्स के हो गए, टू टाइप्स के, structural isomerism and stereo isomerism. और फर्दर इसको डिवाइड किया गया structural isomerism का फोर, फोर isomerism में, ionization, coordination, linkage and hydrate. और स्टीरियो को डिवाइडेड किया गया है टू isomers में, ज्योमेट्रिकल एंड ऑप्टिकल। तो देखिए आयनाइजेशन में हमने क्या पढ़ा था कि इसमें आयंस शो होंगे, ठीक है, तो क्या होगा, आयनाइजेशन isomers. ऐसे सेकंड हमारा कोऑर्डिनेशन है, तो इसमें बड़े बड़े ब्रैकेट दिखाई देंगे आपको एग्जाम्पल में। लिंकेज में क्या होगा, S C N, C N, N O two, इस तरह के आपको एग्जाम्पल में लाइगेंड्स दिखाई देंगे। नेक्स्ट है हाइड्रेट isomers, यानी कि वाटर मॉलिक्यूल इसके एग्जाम्पल में प्रेजेंट होगा। इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं। सेकेंड, सिस एंड ट्रांस अगर फॉर्म प्रेजेंट है तो वो कहलाएगा geometrical isomerism. And next is optical isomers को कैसे पहचान सकते हैं, हमारी मिरर इमेज इसमें शो होगी, ठीक है। तो ये थी इसकी शॉर्ट ट्रिक्स, जिसे कि आप एग्जाम्पल देखते ही आप तुरंत समझ जाएंगे कि कौन सा isomerism प्रेजेंट है। सो स्टूडेंट्स, वीडियो कैसा लगा? आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो आपके लिए बेटर एग्जाम प्रिपरेशन में बहुत ही यूजफुल होगा। ऐसे ही और टॉपिक्स में लेकर आऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब करना ना भूलें।